मैं डॉक्टर सुनील जिंदल जिंदल हॉस्पिटल मेरट से मुझे 25 साल हो गए हैं मेडिसन प्रैक्टिस करते हुए मैं एक सर्जन हूँ, एक एंडॉलोजिस्ट हूँ आज प्रधान मंत्री जी ने एक हिंदुस्तान के लॉकडाउं का अनॉस्मेंट किया है 15 प्रैल तक, मेरी आप से हाथ जोड़ के एक निविदन है कृपिया घर पे रहें, प्लीज स्टे एट हूँ आपको बीच में अगर जाने की जुरुत पढ़ती है तो आप क्या प्रिकॉशन लें, घर वापिस आके क्या प्रिकॉशन लें और अगर घर में किसी को बुखार हो, तो आपको क्या प्रिकॉशन लेनी है ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर आपको किसी कारण वश बाहर जाना पड़े तो लंबी स्लीव्स का कपड़ा पहनिए मास्क पहनिए, बाल बांद के रखिए पब्लिक ट्रांस्पोर्ट वैसे तो बंद होगा लेकिन किसी भी ऐसे ट्रांस्पोर्ट में मच जाएए जिसमें ज्यादा लोग हो खासी होती है, तो यह अत्रहाद के अंदर कीजिए या टिशू पेपर में कीजिए टिशू पेपर में खासी करने के बाद में एक प्लास्टिक का बैग ले दीजे जिसमें वो रखना है इसकी अतिरिक्त अगर आपको पैसा यूज़ करना है तो कोशिश करिए प्लास्टिक मनी यूज़ करें अपने हाथों को धोएं अपना चेहरा नाचुएं और अगर किसी से मिलना है तो कम से कम दो मीटर का फासला रखें अब आप अपना काम निम्टा के कुछ बैग लेके घरा आएं तो आपको क्या करना है अपने जूते बाहर उतारें अपने हाथ धोएं बैग अगर बाहर छोड़ सकते हैं तो बाहर छोड़ दीजे समान में अगर सबजियां हैं तो गरम पानी में धोईए अगर कोई और चीज़ है तो सेनिटाइज करके घर के अंदर लाइए इसके बाद में सबसे जरूरी है आपका नाना और कपड़े 60 डिगरी सेंटीग्रेट में गरम पानी में धुलने हैं एक चीज़ बिल्कुल मत भूलिए अपने मुबाइल को सेनिटाइजर से साफ कीजे अब अगर किसी कारण वर्ष से आपके घर में किसी को बखार हो जाता है तो आप क्या करें अगर किसी को बखार होता है तो अलग बेट पे सोएंगे अगर आपके कमरे में कोई और कमरा है तो दूसरे कमरे में सोएंगे आप बरतन चादर टावल कोई भी चीज़ को शेयर नहीं करेंगे बाथरूम अरगर अलग है तो अलग बाथरूम में रहें और बात उनको bleaching powder से साफ करना है जितना आपका common area है घर का जिसमें वो भी आते हैं और आप भी आते हैं उसको bleaching powder से साफ करना है distance बना के रखिए और अगर temperature उनका 38 degree मतलब 101 के आस पास पहुंच जाता है या सांस लेने में दिक्कत होती है तो immediately अस्पताल में कौन करिए अगर आपको 14 दिन के लिए घर रहना है तो 14 दिन घर रहना है अगर आप बाहर चले जाते हैं तो जिस दिन बाहर जाते हैं उसको पहला दिन माना जाएगा अपने लिए सब देशवासियों के लिए एक काम हम सब को करना है और वो करना क्या है कि घर पे रहना है और इस टाइम पर 15 अपरेन तक किसी रूप में इस लॉकडाउन की अवेलना नहीं करनी है जय हिंद जय भारत